रविंद्र कौशिक जिने हम ब्लैक टाइकर की नाम से भी चानते हैं हमारी देश की ऐसे जासूस की कहानी में बताने वाले हूं जोसे सुनकर आपके होश उड़ रहेंगे तो लास्ट एक वीडियो को जरूर देखिए और कमेंट करके जरूर बताए कि वीडियो कैसी लगे रविंद्र कौशिक का जन्म 11 अपरेल 1952 को राजिस्तान में श्री गंगा नगर जिले में हुआ था वो एक मशूर धीटर कलाकार थी और राश्टिस तिर पे नाटक सभा लकनों में प्रदर्शन कर चुकी थी जिसे कुछ भारती खूफिया एजिंटों ने भी देखा था और उनसे पहली बार संपर्क में आए थी उन्हें खूफिया एजिंट की नौकरी का प्रस्ताफ इसी पर रखा गया था सिर्फ 30 साल के थी जब उन्हें मिशन में पाकिस्तान भीजा गया श्री गंगा नगर से होने के कारण उन्हें पाकिस्तान के बड़ी हिस्से में बोली शक्कीर रख दिया गया उन्हें कराची के विश्विद्याले से अपनी एललबी की पड़ाई पूरी की और आगी जाकर वो पाकिस्तानी सेना में भरती हो गये और एक कमीशन अधिकारी बन गये और थोड़ी ही वक्त में उन्हें मेजर की पत को भी हासल कर दिया उन्हें ए जिसके वज़े से उनका नाम ब्लैक टैगर पड़ गया था 1983 में रविंद्र के साथ संपर्क करने के लिए एक एजेंट इनायत मसीहा को भीजा गया पर इस एजेंट को पाकिस्तान की खूफिय एजेंसी ने पकड़ लिया और रविंद्र कौशिक के बारे में अब उनको कोचर किया गया और उसकी बाद उन्हें उम्रकाद हो गई 16 सेल तक जील में दिन रत काटने के बाद अंत में तबित खराब होने के वज़े से उनकी मौत हो गई